नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, VDO Re-exam के लिए सामान्य हिंदी के प्रैक्टिस सेट की जो हम सीरीज चला रहे हैं उसमें आज हम कवर करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर तीन को। अभी तक हमने दो इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट को अपलोड कर दिया है। अगर आपने पिछले वीडियोज़ को नहीं देखा तो उनको जाकर आप देख लीजिएगा। यह जो सीरीज है आपके VDO Re-Exam 2023 के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी को पता है, जून में जो है आपकी परीक्षा होनी संभावित है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए सामान्य हिंदी की क्लास को चलाया जा रहा है। इसके अलावा जीके और जीएस की भी जो क्लास है और प्रैक्टिस सेट की, उसको स्टार्ट कर दिया गया। उसमें लगभग पाँच वीडियोज़ को हमने अपलोड कर दिया है। तो जीके और जीए और सामान्य हिंदी दोनों की क्लास आपको लगातार मिलती रहेगी VDO Re-exam के लिए। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो प्रैक्टिस सेट नंबर तीन है सामान्य हिंदी का, इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा विलोम शब्द का युग्म जो है गलत है, त्रुटिपूर्ण है, उसकी आपको पहचान करनी है। तो आइए देख लेते हैं कि इसमें से कौन सा विलोम शब्द का युग्म गलत है। पहला क्या दिया गया है, जड़ का विलोम शब्द क्या होता है, चेतन होता है, बिल्कुल सही है। आकृष्ट का विकृष्ट होता है, बिल्कुल सही है। अनंत का शांत होता है, बिल्कुल सही है। अनुग्रह का आग्रह होता है, जो कि गलत है, यहाँ पे दिया गया। अनुग्रह का आग्रह नहीं, अनुग्रह का बल्कि विग्रह होता है विलोम शब्द। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी वाला था वह गलत दिया गया था। अनुग्रह का जो है विग्रह सही विलोम होता है। अगला प्रश्न है, दक्षिणायन का विलोम शब्द यहाँ पे आपसे पूछा गया कि दक्षिणायन का विलोम शब्द क्या होता है। तो दक्षिणायन का विलोम शब्द क्या होता है, उत्तरायण। आप इसे याद देखिएगा, उत्तरायण, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, इसिप्त का विलोम शब्द आपसे पूछा गया कि इसिप्त का विलोम शब्द क्या होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस, इसका, अनिसिप्त। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसिप्त का विलोम शब्द आपका अनिसिप्त हो जाएगा। और इसमें से आपको बताना है कि कौन सा विलोम शब्द का युग्म जो है सही दिया गया है। दोस्तों प्रत्येक प्रश्न को सॉल्व करने की आप कोशिश कीजिएगा तथा लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर आप हमें जरूर बताइएगा कि इन तीस प्रश्नों में से आपके कितने सही हो पा रहे हैं। तो आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। बर्बर का विलोम शब्द क्या होता है, तो बर्बर का सभ्य होता है, बिल्कुल सही हो जाएगा। बर्बर का क्या होता है, तो बर्बर का सभ्य होता है, तो पहला वाला आपका सही दिया गया है। अर्पित का यहाँ पे विमुख दिया गया जो कि गलत है। अर्पित का विमुख नहीं होता बल्कि गृहीत होता है। क्या होता है, अर्पित का जो है गृहीत होता है, सही विलोम। इसके अलावा आलोक का अपकर्ष नहीं हो बल्कि अंधकार होगा। अस्ताचल का क्या हो जाएगा? तो अस्ताचल का यहाँ पे गलत दिया गया, अस्ताचल का जो उदयाचल हो जाएगा, तो यहाँ पे डी वाला भी गलत दिया गया था। तो इस प्रकार से केवल ऑप्शन ए ही यहाँ पे सही है। बर्बर का सभ्य होता है विलोम, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके अलावा अन्य तीन जो मैं जो मैंने आपको बताया हैं इनको यहाँ पे आप देख सकते हैं। अर्पित का सही विलोम हो जाएगा गृहीत हो जाएगा, आलोक का अंधकार हो जाएगा, अस्ताचल का उदयाचल हो जाएगा सही विलोम। अगला प्रश्न है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। जो संपत्ति आपको, जो प्रॉपर्टी आपको उत्तराधिकार में प्राप्त होती है उसके लिए एक शब्द का क्या प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? रिक्त। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संध्या और रात्रि के बीच के समय को क्या कहा जाता है? संध्या और रात्रि के बीच के समय को हम क्या कहते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गोधूली। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, गोधूली। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? इसमें से आपको बताना है कि जो शुश्रूषा शुश्रूषा है यह वर्तनी के हिसाब से शुद्ध किस प्रकार से लिखा जाता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो शुश्रूषा है यह ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग जो है एकदम सही लिखा जाता है इस प्रकार से। आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिएगा, शुश्रूषा जो है इस प्रकार से वर्तनी के हिसाब से शुद्ध माना जाता है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द की आपको पहचान करनी है। वर्तनी के शब्द भी आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें से अंत्याक्षरी, ऑप्शन आपका सी वाला जो है वर्तनी दिया गया ना, यह अंत्याक्षरी का यह बिल्कुल सही दिया गया है। तो अंत्याक्षरी यह इस प्रकार से आपका शुद्ध लिखा जाता है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है। चारों वाक्यों को आप इत्मीनान से पढ़िएगा, कौन सा वाक्य इसमें से आपको शुद्ध लग रहा है उसकी आपको पहचान करनी है। तो इसमें से केवल और केवल ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। शब्द केवल संकेत है, यह यह वाक्य जो है शुद्ध आपका है, लेकिन बाकी के जो तीनों हैं आपके अशुद्ध हैं। जैसे आपको पढ़ने से लगेगा मैं आपको श्रद्धा करता हूँ, यह आपको पढ़ने के हिसाब से अजीब सा लग रहा है कि यह गलत है। इसका शुद्ध क्या हो जाएगा? मैं आपको नहीं बल्कि मैं आपकी श्रद्धा करता हूँ, यह आपका शुद्ध हो जाएगा। तो इसी प्रकार से जब आप पढ़ेंगे ना, आपको आपको अंदाज़ा लगता चला जाता है कि कौन सा वाक्य शुद्ध है और कौन सा वाक्य आपका अशुद्ध है। तो किसी भी वाक्य को अगर शुद्ध अशुद्ध पहचानने को दिया जाए तो उसको इत्मीनान से आप दो से तीन बार पढ़ा करिए, तभी आपके दिमाग में बैठेगा कि कौन सा वाक्य आपका शुद्ध दिया गया, कौन सा आपका वाक्य अशुद्ध दिया गया है। तो इसमें से आपका वाक्य शुद्ध कौन सा हो जाएगा? शब्द केवल संकेत है, ऑप्शन बी आपका सही है। अनुत्तरित शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश सही होगा? अनुत्तरित शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश आपका सही होगा?
तो आप याद देखिएगा, जिसका उत्तर न दिया गया उसके लिए हम अनुत्तरित शब्द का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, उपाहन का तद्भव आपसे पूछा जा रहा है कि उपाहन का तद्भव शब्द क्या होगा। तो उपाहन का तद्भव क्या हो जाएगा? तो उपाहन आपका तत्सम हो गया और इसका तद्भव क्या हो जाएगा? तो पनही हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सा शब्द आपका तत्सम है। तो इसमें से ऑप्शन बी नासिका जो है आपका तत्सम है और इसका तद्भव क्या हो जाएगा? तो नासिका का नाक हो जाएगा। इसके बारे में आप याद देखिएगा। वही नारियल भी आपका तद्भव, और नारियल का जो तत्सम है या नारिकेल होता है, और नार-, नारियल जो आपका तद्भव है और इसका तत्सम क्या हो जाएगा? तो इसका अगर तत्सम आपसे पूछ रहे नारियल का, तो नारियल का जो तत्सम है वह नारिकेल होता है। तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। तो नासिका आपका तत्सम है और इसका, अ, तद्भव हो जाएगा नाक, वही नारियल आपका तद्भव है और इसका तत्सम हो जाएगा नारिकेल। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सधवा शब्द के वाक्य को क्या कहा जाता है? सधवा के, सधवा शब्द के लिए वाक्य का प्रयोग आपको करना है कि क्या होता है। तो सधवा हम किसको कहते हैं? आप याद देखिएगा, जिस पत-, अ, जिस स्त्री का पति जीवित है, आप याद देखिएगा, जिस स्त्री का पति जीवित हो उसके लिए हम सधवा शब्द का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, जिस स्त्री का पति जिंदा हो यानी कि जीवित हो। पृथ्वी से संबद्ध वाक्य के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। पृथ्वी से संबद्ध वाक्य के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पार्थिव। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, पार्थिव। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, तत्सम से तद्भव बने शब्द युग्म का आपको चयन करना है कि कौन सा सही शब्द युग्म है जो तत्सम से तद्भव बना है। तो आइए देख लेते हैं। कदली का केला बिल्कुल सही हो जाएगा, कदली आपका तत्सम है, उसका तद्भव केला होता है, पहला वाला बिल्कुल सही दिया गया है। धनिया का धनिया गलत दिया गया है, राग का रक्षा गलत दिया गया है, वटी का बड़ी गलत दिया गया है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही दिया गया है, कदली का जो तद्भव होता है वो केला होता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्-, तत्सम है, इसकी आपको पहचान करनी है, इन चारों में से तत्सम कौन सा है। तो आप याद रखिएगा, इसमें से अग्नि आपका तत्सम है और इसका तद्भव क्या हो जाएगा? तो इसका जो तद्भव वो आग हो जाएगा, इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पछताना। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, पछताना। पेट में दाढ़ी होना, इस मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है। पेट में दाढ़ी होना, तो इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? बाल्यावस्था में ही समझदार हो जाना, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, और एक तरफ कुछ लोकोक्तियाँ दी गई हैं और एक तरफ उनका अर्थ दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा अर्थ इसमें से सही नहीं दिया गया, कौन सा सही सुमेलित नहीं है।
तो इसका आंसर दीजिए आप लोग। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो ए का क्या, ए का क्या दिया गया है? आगे कुआँ पीछे खाई, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? कुआँ में कूद जाना, जो कि गलत है। आगे कुआँ पीछे खाई लोकोक्ति का सही मतलब होता है कि दोनों ओर विपत्ति, यानी कि दोनों ओर मुसीबत का होना। तो पहला आपका यहाँ पे गलत दिया गया था। दूसरा क्या दिया गया है? अपनी करनी पार उतरनी, इस लोकोक्ति का अर्थ होता है स्वयं की मेहनत से लाभान्वित होना, बिल्कुल सही दिया गया है। तीसरा क्या दिया गया है? प्रभुता पाई काही मद नाही, इसका अर्थ क्या होता है? धन वैभव प्राप्त होने पर मनुष्य में घमंड आ जाता है। तो तीसरा वाला भी आपका सही दिया गया है। चौथा क्या दिया गया है? सांच को आँच नहीं, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? सच्चे आदमी को डर किस बात का। तो नीचे के आपके तीनों बिल्कुल सही दिए गए थे, पहला वाला आपका गलत दिया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। जो नभ में चलता हो वाक्य के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो जो नभ में चलता है उसके लिए हम एक शब्द का क्या प्रयोग करेंगे? खेचर। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, खेचर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, अशुद्ध वर्तनी एक तरफ दी गई है और एक तरफ शुद्ध वर्तनी दी गई है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो आइए देख लेते हैं। भस्म का शुद्ध वर्तनी भस्म होता है, पहला वाला बिल्कुल सही दिया गया है। कुशासन का यहाँ पे कुशासन का शुद्ध वर्तनी भी गलत दिया गया है, यहाँ पे कुशासन इस प्रकार से लिखा आता है सही रूप से, तो आप याद रखिएगा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे सही सुमेलित नहीं था, कुशासन को जो है हम इस प्रकार से शुद्ध लिखते हैं। इसके बाद दीपिका का यहाँ पे शुद्ध वर्तनी बिल्कुल सही दिया गया है, क्लेश का भी शुद्ध वर्तनी बिल्कुल सही दिया गया, लेकिन इसमें कुशासन का शुद्ध वर्तनी जो है गलत दिया गया था, आप इसे याद रखिएगा। एक तरफ शब्द दिया गया, एक तरफ उनका विलोम दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो आइए देख लेते हैं। असूया का विलोम शब्द अनसुईया होता है, बिल्कुल सही है। अनुरूप का प्रतिरूप बिल्कुल सही है। व्यष्टि का दृष्टि नहीं होता है, बल्कि व्यष्टि का क्या होता है, तो आप याद देखिएगा समष्टि। व्यष्टि का क्या हो जाएगा, तो व्यष्टि का जो विलोम शब्द है वो समष्टि होता है। इसके अलावा जारज का औरस हो जाएगा, तो आपका ए सही था, बी सही था, डी सही था, लेकिन व्यष्टि वाला आपका सही नहीं था। व्यष्टि का जो सही विलोम हो जाएगा समष्टि। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, अपाद मस्तक किसको कहा जाता है? तो अपाद मस्तक किसको कहा जाता है? पैर से मस्तक के लिए, पैर से मस्तक तक के लिए जो एक शब्द का प्रयोग है वो अपाद मस्तक होता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्न में तद्भव शब्द की आपको पहचान करनी है। निम्न में तद्भव कौन सा है? तो आपका इसमें से कपास जो है तद्भव है और इसका क्या हो जाएगा तत्सम, तो करपास। आप याद देखिएगा कपास का जो तत्सम है वो करपास होता है, तो इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। पच्चीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मसृण शब्द का मतलब विलोम इसको बताना है आपको कि मसृण का विलोम शब्द क्या होगा।
तो मसृण का विलोम क्या हो जाएगा? रुक्ष। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। मसृण का विलोम क्या हो जाएगा? रुक्ष हो जाएगा। मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? <clears throat> मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो आप याद देखिएगा, मात्रा के आधार पर स्वर जो है दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। एक आपका ह्रस्व स्वर हो जाएगा और एक आपका क्या हो जाएगा? एक आपका दीर्घ स्वर हो जाएगा। तो इन दोनों को आपको याद रखना है। ह्रस्व स्वर में आपका कौन कौन सा हो जाएगा? तो अ, ई, उ, री। आप याद कर लीजिएगा, अ हो गया, ई हो गया, उ हो गया और री हो गया। ये सभी आपके ह्रस्व स्वर में आते हैं। और इसके अलावा दीर्घ स्वर में क्या हो जाएगा? आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए ए, ओ, औ, अ। इसके बारे में आप याद देखिएगा। तो मात्रा के आधार पर जो स्वर हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक ह्रस्व स्वर हो जाएगा और एक आपका दीर्घ स्वर हो जाएगा। ह्रस्व स्वर में क्या हो जाएगा? अ हो जाएगा, छोटी ई हो जाएगा, छोटा उ हो जाएगा, इसके अलावा री हो जाएगा। ये ह्रस्व स्वर में आते हैं। इसके अलावा दीर्घ स्वर में कौन कौन से आते हैं मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पे। तो दीर्घ स्वर में आपका क्या हो जाएगा? आ हो जाएगा, ये आपका दीर्घ स्वर है। इसके बाद बड़ी ई हो जाएगा, इसके बाद बड़ा उ हो जाएगा, इसके बाद आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, फिर ए हो जाएगा, इसके अलावा आपका क्या हो जाएगा? तो ओ हो जाएगा और एक आपका हो जाएगा औ। तो ये जो है आपके दीर्घ स्वर के एग्जाम्पल है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? इसमें से पुल्लिंग की आपको पहचान करनी है। तो इसमें से आपका दया स्त्रीलिंग है, माया स्त्रीलिंग है, भाषा स्त्रीलिंग है, लेकिन आपका जो आभार है, आभार यह आपका पुल्लिंग है। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आभार है यह आपका पुल्लिंग है। बाकी ऊपर के दया, माया और भाषा ये आपके स्त्रीलिंग शब्द हैं। इसके बाद हिंदी में ध्वनियों की संग ध्वनियों के कितने प्रकार होते हैं आपसे पूछा गया। जो हिंदी में ध्वनियाँ होती हैं उनके प्रकार आपसे पूछे गए हैं कि कितने होते हैं। तो हिंदी में ध्वनियों के जो हैं दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से? एक आपका स्वर हो गया और एक आपका व्यंजन हो गया। ध्वनियाँ दो प्रकार की होती हैं हिंदी में, स्वर और व्यंजन। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। लास्ट के दो प्रश्न आपके स्क्रीन पर हैं। निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? इसमें स्त्रीलिंग शब्द की आपको पहचान करनी है। तो आप याद रखिएगा, इसमें से जो आय है यह स्त्रीलिंग शब्द, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आय है यह स्त्रीलिंग शब्द है। बाकी विवाद हो गया, रूप हो गया, सार हो गया, ये सभी आपके पुल्लिंग है, लेकिन आय जो है आपकी स्त्रीलिंग है। संधि के प्रकार यहाँ पे पूछे गए हैं कि संधि कितने प्रकार की होती है। तो संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो संधि आपके तीन प्रकार की होती है। आप याद देखिएगा, संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन सी? स्वर संधि, व्यंजन संधि और आपकी कौन सी हो जाएगी? तो स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये आपके तीन प्रकार होते हैं संधि के, तो इनको आपको याद रखना है।
तो इस प्रकार से और टोटल 30 प्रश्नों को हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। समान हिंदी के प्रैक्टिस सेट के जो आपके प्रश्न तीस थे उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। आई होप यह सीरीज आप इंजॉय कर रहे होंगे। वीडियो री एग्जाम के लिए यह सीरीज काफ़ी फायदेमंद है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.